Tewatia का नहीं चल पाया जादू, Ishant ने किया Gujarat को काबू। जी हां, सबसे बेस्ट फिनिशिंग टीम ipl 2023 की, या हम बात करें ipl 2022 की, वो Gujarat टाइटंस मानी जाती है। और Tewatia जो उनके आइस मैन है, वो हर बार कोई ना कोई कारनामा करके चले जाते हैं। इस बार भी उन्होंने लगभग Gujarat की जीत तय कर दी थी। नॉर्किया के ओवर में तीन बॉल पे तीन छक्के लगाकर उन्होंने लगभग ये कंफर्म कर दिया था कि Gujarat टाइटंस ये मुकाबला अपने नाम कर ले। लेकिन Ishant Sharma का जो लास्ट ओवर था उसने पूरा मैच को टर्न अराउंड कर दिया और जो Tewatia का पिछले ओवर का हीरोइक्स था वो सब विफल हो गया। तो Tewatia ने तो अपना काम किया, फिर से एक बार वो ipl के अपने आप को लीजेंड के कैटेगरी में डालते जा रहे हैं। जिस हिसाब का वो कारनामा करते हुए दिख रहे हैं, तीन बॉलों पे नारकिया को तीन छक्के लगाना ये अपने आप में बड़ी बात है। वो भी रिक्वायर्ड रन रेट होने होते हुए ये कारनामा करना, मतलब रन चेज का प्रेशर होते हुए ये कारनामा करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो जो आइसमैन है Rahul Tewatia, वो हर बार अपना जादू बिखेरते ही बिखेरते हैं और इस बार भी उन्होंने कुछ ऐसा किया, तीन बालों पे तीन छक्के जड़ दिए, जिस कारण से लास्ट ओवर में मात्र बारह रनों की दरकार थी। हालांकि Ishant Sharma ने अपने अनुभव का प्रयोग करते हुए उस बारह रन को डिफेंड किया और अंततः Gujarat को पांच रनों से यह मुकाबला हारना पड़ा। अगर हम कुछ हीरोइक्स की बात करें तो Rahul Tewatia ने सात गेंदों पे बीस रन ठोक दिए थे, तो वहीं हार्दिक पांड्या ने एक मैच्योर्ड इनिंग खेली। जब Gujarat टाइटंस की टीम लड़खड़ा रही थी वहां पे उन्होंने एक इंड थामे रखा और उनसठ गेंदों पे तिरपन रन बनाया। हालांकि हार्दिक पांड्या ने एक सच्चा, मतलब तिरपन गेंदों पे उनसठ रन बनाया और हार्दिक पांड्या ने एक सच्चा इंटरव्यू दिया जहां पे उन्होंने ये कबूला कि उनको फिनिश करना चाहिए था। Tewatia ने सारा भार खत्म कर दिया था और अंतिम ओवर में हार्दिक पांड्या को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए थी, लेकिन वो नहीं कर पाए। लेकिन जो दिल्ली कैपिटल्स के दो शेर थे वो खलील अहमद, जिन्होंने चार ओवर में चौबीस रन दिया, जो माइल्ड सा टोटल था उसको भी डिफेंड करने में Ishant Sharma ने उतना ही बड़ा हाथ निभाया। उन्होंने चार ओवर में तेईस रन देकर दो विकेट निकाले। तो एक नजर डाल लेते हैं स्कोर कार्ड पे कि इनके अलावा कौन-कौन से और जबरदस्त प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी रहे इस मैच में। तो दिल्ली कैपिटल्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए स्कोर बोर्ड पे एक सौ तीस रनों का स्कोर लगाया। अमन खान ने दिल्ली के लिए इक्यावन रनों का स्कोर किया, तो वहीं रिपल पटेल ने तेईस रन बनाए। अगर हम बात करें Gujarat की गेंदबाजी की तो वहां पे जो छाप छोड़ी शुरुआती ओवर्स में वो मोहम्मद शमी थे, पूरी कमर तोड़कर रख दी थी दिल्ली कैपिटल्स के बल्लेबाजी की। वहां पे शमी ने चार ओवर में ग्यारह रन देते हुए चार विकेट अपने नाम किए, तो उनके अलावा मोहित शर्मा ने चार ओवर में तैंतीस रन देकर दो विकेट अपने नाम किए। अब बात कर लेते हैं हार्दिक पांड्या के बल्लेबाजी की, काफी जबरदस्त और अच्छा प्रदर्शन दिया हार्दिक पांड्या में, हालांकि वो फिनिश करने में सफल नहीं हो पाए। उनसठ रन बनाए तिरपन गेंदों पे, जैसे अपने ही हमने देखा सात चौके उसमें शामिल थे। तो Rahul Tewatia ने सात गेंदों पे बीस रन बनाए, जिसमें तीन शानदार छक्के शामिल थे, जिसने अंत में Gujarat को एकदम मैच में ला खड़ा कर दिया था। हालांकि वो लाइन क्रॉस नहीं कर पा करा पाए। खालिल अहमद जो दिल्ली कैपिटल्स के लिए जीत में हीरो रहे, चार ओवरों में एक मेडन देते हुए चौबीस रन पे दो विकेट निकाले। वहीं Ishant Sharma ने चार ओवर में तेईस रन देकर दो विकेट निकाले। तो अंततः दिल्ली कैपिटल्स ने टेबल टॉपर को डिफीट कर दिया है छह पॉइंटों के साथ, वो अभी भी दसवें स्थान पर बरकरार हैं। तो Gujarat टाइटंस इस मैच के हारने के बावजूद अभी भी टेबल टॉपर बनी हुई है। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।